दोस्तों हर इनसान काम करता है और पैसे कमाता है अगर दुनिया में बहुत से ऐसे लोग भी हैं जो अपने काम को बहुत तेजी से और सफाई से करते हैं और अपने काम में बेहत एक्सपर्ट हैं अज हम आपको कुछ ऐसे ही फास्ट वर्कर दिखाएंगे तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज की हमारी ये वीडियो दोस्तों अगर ओफिस वर्क में कैलकुलेटर का इस्तमाल करना पड़ता है बहुत से लोग मुबाइल से काम चला लेते हैं लेकिन कुछ लोगों का कैलकुलेटर के बगएर गुजारा ही नहीं होता जैसे इस ओरत को देखें ये इतनी तेजी से कैलकुलेटर को चला रही है कि क्या कहने जैसे सालों की प्रैक्टिस कर रखी हो अब ज़रा इसकी उंगलियों को चलता देखें सच में कमाल है दोस्तों कंस्ट्रक्शन के काम के दुरान कोई मजाक नहीं होता और ये कोई स्टंट की जगा नहीं होती मगर इस आदमी को देखें इसे अपने काम से इतना प्यार है कि इसने अपने काम को ही स्टंट बना रखा है जड़ा इसकी महारत का अंदाजा देखें काम भी हो रहा है और साथ में स्टंट भी हो रहा है दोस्तों आजकल इतनी तरक्शी हो गई है कि हर चीज़ बदल चुकी है और कोई भी काम मशीनों के बगार नहीं किया जाता यहां तक एक घास के लिए भी मशीन का इस्तमाल होता है अगर इस इनसान को देखें यह मशीनों से भी तेज है और यहां इसने मशीन से पहले घास काट दिया सच में कमाल है यह आदमी दोस्तो यह वरकर्स एक ट्रक को लोड कर रहे हैं और इस पर कांच की बोतलें लाद रहे हैं जो के बोक्सिज में रखी गई हैं बगर इनकी तेजी देखें यह परफेशनल वरकर्स हैं इसलिए कोई चूक नहीं कर रहे दोस्तो संत्रा चीलना काफी मुश्किल काम होता है और अगर यह हाथों पर लगे तो तकलीफ का बाइस भी बन सकता है अगर इस लड़के को देखें यह संत्रा चीलने में माहिर है देखें यह कैसे महारत के साथ संत्रा चील रहा है दोस्तो फास्ट वर्कर्स की बात हो तो हम स्ट्रीट फूड वालों को कभी नहीं भूल सकते क्योंकि उनको अपनी दुकान के गाकों को हैंडल करना अच्छी तरह आता है तरह इस आदमी को देखें इसके हाथ कैसे चल रही है दोस्तो इस ओरत को देखें ये कितनी एक्सपर्ट है ये दूसरी तरफ देखते हुए भी बिल्कुल सही तरह से एड़टाइजमेंट पंफलिट काट रही है दोस्तो अब इस वेटर को देखें ये कितनी सफाई से और जल्दी में काम कर रहा है सच में कमाल है ये तो अभी सोरत को देखें ये एक माल में चीजें बदल रही हैं और इतनी एक्सपर्ट है कि इनके दोनों हाथ बहुत ही तेजी से चल रहे हैं और कोई गलती भी नहीं हो रही दोस्तों गैस सिलंडर को एक जगा से दूसरी जगा ले जाना काफी मुश्किल है अगर इस आदमी को देखें और इसको सिलंडर ले जाने का तरीका देखें अब आप भी ये तरीका यूज़ कर सकते हैं दोस्तो कोरिया में फिश में स्टफिंग भर कर तियार किया जाता है ये फूड वाँ बहुत शोक से खाया जाता है लेकिन इसे बनाने में काफी वक्त लगता है अगर इस आदमी को देखें ये बहुत एक्सपर्ट है और नहायती तेजी से काम करता है और घाकों को जरा भी देर नहीं करवाता तभी तो दुकान के आगे लाइन लगी रहती है दोस्तो अगर इंसान किसी भी काम में एक्सपर्ट हो जाए तो फिर अगर उसको खेलते हुए भी करे तो कोई फर्क नहीं पड़ता जैसे इस आदमी को देखें इसका काम करने का तरीका बहुत इंट्रस्टिंग है दोस्तो ट्रक से समान अनलोड करने में कई वर्कस की जुरूरत पड़ती है मगर इस आदमी का तरीका देखें और समान जरा सा भी नहीं टूटा और इसने अपना दिमाग लगाया है और समान के नीचे नरम गदे बांध रखें हैं और काम इतनी जल्दी और अकेले ही कर लिया दोस्तो आपको फास्ट वर्कस दुनिया के किसी भी शोबे में मिल सकते हैं जैसे यहाँ इन लोगों को सड़क को बनाता देखें यह इंटों को इतनी तेजी से लगा रहे हैं कि दिनों का काम घंटों में हो रहा है और वो भी वगयर किसी गलती के साथ दोस्तो लहजन और प्यास जिलना काफी मुश्किल होता है और आँखों में जलन भी होती है मगर इस आदमी का तरीका देखें जरा यह सच में एक्सपर्ट है दोस्तो टेकोनासी जापान का बहुती मशूर स्नेक है और लोग बहुत शोक से खाते हैं और वहाँ इस डिश को बनाने वाले इस आदमी को देखें यह कितनी तेजी से काम कर रहा है और इसका हुनर वाक्य में ही कमाल है दोस्तो अब जरा सिलाई की तरफ आएं यह ओरत गलफ्स त्यार कर रही है और इतनी तेजी से काम कर रही है कि इसे देखने वाले हैरान रह जाते हैं यह सब इसकी प्रैक्टिस का नतीजा है दोस्तो क्राउन बनाने के लिए काफी मेहनत करना पड़ती है क्योंकि इसे बहुत खूबसूरत बनाना पड़ता है अगर यह ओरत इस काम में काफी एक्सपर्ट है और साथ में अपने काम में तेज भी है दोस्तो कुकीज को बनाने में काफी मेहनत लगती है लेकिन आज के दोर में यह कोई मुश्किल नहीं क्योंकि आज कल इनको बनाने के लिए कई सरे टूल इजाद हो चुके हैं तरह यहां ही देख लें इस भाई को देखिए आटे को ट्राइंगल शेप में काट रहा है और इतनी तेजी से काट रहा है कि देखने वाला सोचता है कि अभी उंगलियां कट जाएंगी मगर यह आदमी बहुत एक्सपर्ट है तो दोस्तो आज की वीडियो में बस इतना ही उमीद करता हूँ दोस्तो आपको यह वीडियो पसंद देएगी ऐसी इंफूर्मेटिव और इंट्रस्टिन वर देखते रहने के लिए हमारे चैनल आज में पर आपको ज़रूर सब्सक्राइब करें और अगर आपको हमारी वीडियो पसंद देए तो इसे लाइक कोमेंट और शेयर करना मत भोलें थैंक्स और वाचिंग